हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूं। आज की सीरीज में current affair with general facts की सीरीज में मैं लेके आई हूं आप सभी के लिए एक नई जानकारी जो कि है पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में। जी हां, पेंच टाइगर रिजर्व की जैसे ही बात आती है आपको एक कैरेक्टर याद आता होगा। कौन सा कैरेक्टर है वो बताओ, जल्दी से बताओ भाई। मोगली का कैरेक्टर याद आता है कि नहीं आता है? जल्दी से बताओ भाई। The jungle book जो कि रूडयार्ड किपलिंग के द्वारा लिखी गई थी, जिस जंगल बुक में मुख्य कैरेक्टर या मुख्य पात्र के रूप में किसे चुना गया था? मोगली को चुना गया था। और पेंच टाइगर रिजर्व को मोगली लैंड भी कहा जाता है क्योंकि मोगली का निवास स्थान पेंच टाइगर रिजर्व को ही माना जाता है। तो पेंच टाइगर रिजर्व को जानने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आज की इस सीरीज को, current affair with general facts की सीरीज को जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कर दें। उसके बाद हम जानते हैं पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में। चलिए तो देखें, पेंच टाइगर रिजर्व को भारत के पहले डाई स्काई पार्क की मान्यता मिली है। जी हां, इसीलिए वर्तमान में वर्तमान समय में पेंच टाइगर रिजर्व जो है चर्चा का विषय बना है, क्योंकि पेंच टाइगर रिजर्व को भारत के पहले डाई स्काई पार्क की मान्यता मिल चुकी है। अब इसकी स्थिति के बारे में बात करते करते हैं कि पेंच टाइगर रिजर्व वास्तव में कहां पर स्थित है। तो ये दो राज्यों, भारत के दो राज्यों महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में स्थित है। तो महाराष्ट्र में नागपुर, मध्य प्रदेश में सिवनी और छिंदवाड़ा में स्थित है। यानी कि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की बॉर्डर पर पेंच टाइगर रिजर्व स्थित है। अब देखें भाई, यह टाइगर रिजर्व एशिया में पांचवें स्थान पर आता है। कितने स्थान पर आता है? पांचवें स्थान पर आता है। अब पेंच टाइगर रिजर्व का संचालन किसके द्वारा किया जाता है, ये बात कर लेते हैं। तो देखें, भारतीय खगोलीय वेधशाला, खगोल विज्ञान स्टेशन और भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के द्वारा इसका संचालन किया जाता है। इसका नाम पेंच क्यों पड़ा? पेंच टाइगर रिजर्व का नाम पेंच नाम क्यों पड़ा? तो भाई इस टाइगर रिजर्व से पेंच नाम की नदी निकला करती है। पेंच नदी के नाम पर पेंच टाइगर रिजर्व का नाम पेंच रखा गया है। उसके बाद देखें, यह देश का 19वां टाइगर रिजर्व है। कौन से नंबर का है? 19वां टाइगर रिजर्व है। और प्रोजेक्ट tiger में कब इसे शामिल किया गया? तो प्रोजेक्ट tiger में इसे सन 2007 में शामिल किया गया था। अब बात करते हैं आगे कि पेंच टाइगर रिजर्व में हमें और क्या-क्या मिलता है। तो इसमें इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच राष्ट्रीय उद्यान, पेंच मोगली अभ्यारण्य और एक बफर भी इसमें शामिल है। जी हाँ, पेंच टाइगर रिजर्व को मोगली लैंड के नाम से जाना जाता है। और रूडयार्ड किपलिंग ने अपनी एक किताब लिखी थी। रूडयार्ड किपलिंग ने एक अपनी किताब लिखी थी the jungle book. और द जंगल बुक का जो मुख्य पात्र था, मेन कैरेक्टर था, वो कौन था?
मेन कैरेक्टर जो था वो था मोगली, इसलिए पेंच टाइगर रिजर्व को मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। तो पेंच टाइगर रिजर्व और आसपास का क्षेत्र रूडयार्ड किपलिंग की काल्पनिक रचनाएं थी ये, ठीक है, काल्पनिक रचनाएं थी द जंगल बुक और द सेकेंड जंगल बुक, दो किताबें लिखी हैं, इस क्षेत्र में ही स्थापित हैं। तो ये रही जानकारी पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में, जो कि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की बॉर्डर पर स्थित है और जिसे मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। उम्मीद है कि ये जानकारी आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसी तरीके की और जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं तो जुड़े रहें हमारे साथ। और अगर अभी तक आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, current affair with general facts की सीरीज के अगर अभी तक आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए और पूरी जानकारी प्राप्त करिए उन वीडियोस के माध्यम से। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से भी जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स की यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उनकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कुछ टॉप कोर्सेज भी हैं, जैसे कि CBSE English medium, CBSE Hindi medium, state board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है, कुछ स्पेशल कोर्सेज भी हैं और इतने सारे कोर्सेज हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं और वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज की इस सीरीज को आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.